नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्तों सखा और मित्र जुगानी आप देख रहे हैं कि भाई जो आपका एक वीडियो बना था डिगार्डिन टू यह जीवी जो सबसे पहले आपके जुगाई टाक्स ने इसको इस्पोर्च किया था आज के टाइम पर उस पर आप बोला था कि अपने ध्यान को बिचलित ना करें हमारा टेन्योर लांग टेन्योर है तब तक में दो तीर एलक्षन हा जाएगा और उसके बाद में करीड़ 14-15 बजट हो जाएंगे तो एक बजट में हमने इतना ज़्यादा किसी एक चीज़ पर फोकस करके अपनी एनरजी को निगेटिविटी की तरफ हमें नहीं ले जाना है तो अगेन मैं उस बात पर कायम हूँ आज हम बात कर लेते हैं बहुत सारे लोगों के ऊपर क्योंकि कमेंट्स बहुत सारे हो गए हैं आप उनको कल संडे है संडे की दिन लिया जाएगा बट मैं एक बात बता दूँ कि इस माल कैप और मिट कैप का जो इन्वेस्टमेंट है वो जो खिन के अधीन है वो तो आप पास फ्लेक्सी कैप एक तो फंड होना चाहिए लार्ज कैप को छोड़ दीजिए आज के टाइम पर लार्ज कैप अच्छा खासा परफॉर्म कर रहे हैं लेकिन फिर भी आप बोलेंगे भया आप ऐसा बोल रहे हो तो क्योंकि क्या है कि लार्ज कैप बिलूचिप कमपनिया लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू कि मुझे काफी अच्छा लगा है और आप लोगों को भी अच्छा लगना चाहिए जो सबसे पहले एक ये बात निकल करके आई है जुगानी टॉक्स के दौरा हाला कि हमने सिर्फ और सिफ आपको पता है मैं किवल आमने सामने बात क करके तू दा पॉइंट तब उसके बाद में बात करता हूं अभी लोग उसकी सलाइटें वगरा बना करके काफी सारी आलोचनाए कर रहे हैं क्योंकि लोगों की आखे तब पुली है तब समझ में आया है तो सरकार का बारे में मैं एक बात बताओं कि सरकार हो या कोई भी आ कोई देख नहीं रहा है लेकिन जैसे हम लोगों को उस बिल्ली क्या कारणामे दिखाई देते हैं वो इसे ही जनता को बाद में कारणामे आ जाते हैं इंडेक्सेशन का अभी तक तो यही आ रहा है कि इन्होंने कुठारा घात क्यों किया है लेकिन इंडेक्सेशन का भी साम पास इंवेस्टर्स को चुना लगा दिया गया है, क्योंकि रेक इतना ज्यादा सोने का डाउन हो गया है, तो इतना कम से कम आज साड़े आठ जार रुपया तो गौवर्मेंट ने अपना 9000 करोन के आज पास तो गौवर्मेंट ने अपना बचा ही लिया है कि इनको जिन्हों पर हम भरोसा करते हैं, हर quarter में उसका interest change होता रहता है, तो सरकार कहीं ऐसा तो नहीं है, वहाँ पर भी हमें कर देगी, तो अभी संसे की स्तिती तो लोगों में बनी रही है, अब देखते हैं, उसके बाद में सरकार इसको क्या clarify करती है, और कैसे करती है, वो देखा जाएगा अभी रही बात कि FIIs, जो डियाएज दोनों पायश बन नहीं है, FIIs की मैंने आपको 49,000 करोन रुपे जो इनके पास अभी पड़े हो है, 5,000 करोन को छोड़ करे कल 2,000 करोन लिया, तो 47,000 करोन के आसपास इनको अभी पढ़ा हुआ, इस साल की 25,000 करोन की यह आ जाएगी, तो 47 और 21 आपका कितना हो जाएगा, 47,000 करोन के आसपास तो आपके केवल एमसी में पैसा पड़ा हुआ है, आपका इन्वेस्ट करने के लिए, और उसके बाद में अगर FIIs भी फर्दर कंटीनू करती है भाइं को, तो वहाँ पर आप लोग लिए पोजिशन बनाना आई वही है, चलिए आभी आगे पहले हम कर लेते हैं, मिड केव कर लेते हैं, पहले मैं इसमाल केव करता हूँ, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक से लेकर के 100 कंपरीज तक Blue Chip जो कंपनिया है, उनको लार्ज केव माना जाता है, ठीके ना, लार्ज केव में उनकी संग्य मिड़काइप के कैटेगरे में माना जाता है, ईसको उसको जो है समाल कराप माना जाता है, अब आपको इसके अखिर में इस पर लेने की सलाह समझदार आटमी क्यों देता है, देखो अगर आप एज़ेट हो गए हैं, तो एज के मुताबी की रिस्क लेना है, वो 100 माइनस एज का क्राइटरिय हमने बता है, वो उतना ही पोर्सन आपका इकोईटी में जाना चाहिए, क्योंकि उसके बाद लार्ज कैप से थोड़ा ज्यादा होना चाहिए, तो मतलब फ्लक्सी कैप से, और जिनकी एज थोड़ा ज्यादा है, उनका फ्लक्सी कैप में एलोकेशन थोड़ा ज्यादा होना चाहिए, लेकि मिड कैप में थोड़ा से कम होना चाहिए, और इसमाल कैप में थोड़ा और क प्रोसिस करता हूं, एक छोटी सी फैक्ट्री है और उसको आडर मिलिया, बड़ा आडर मिलिया, लेकिन उसके पास उतनी पूजी नहीं है, बट मैन पावर उसके पास में है, तो वो उसके बाद में क्या बोलता, अपनी मैन पावर को बोलता, यस हम डे नाइट वर्क करेंगे के बाद में उसको फ्रीफिल करता है, उस परकारजा, और वो अपने हमेसा संजीदा राता है, अपनी कंपनी के सेफ्टी और सेक्योर्टी के बारे में, लेकिन वहाँ पर आपका फंड मनेजर हो उसकी टीम, क्योंकि हम फंड में डायरेक्ट हम किसी स्टॉक को ले नहीं रह हैं, तो वहाँ पर आपका फंड मनेजर उसको समझ करके उनके डेप्ट हो गारा को देख करके तभी जाकर के इन्वेस्ट करता है, तो ये सारी चीजें आपको मनेजर रखते हुए क्या होता है, कि वहाँ पर वो अपने आडर को मतलब यह नहीं हाओ, कितनी हार तोड मेहनत करके उसके बाद में complete करता है, तो हुआ ही आपने देखा होगा कि जब वो क्या करता है, थोड़ा सा higher rate पर पैसे को पारो करता है, महनत जादा करता है, और उसके बाद में supply को करता है, इसलिए इसमें return थोड़ा सा ज्यादा होता है, लेकिन return के साथ साथ इसमें risk भी हो जाता है, क्योंकि हो सकता है, बाद अबे आडर ना complete हो पाए, लेकिन वहाँ पर यह होता, अगर 70% allocation आपका small cap की इस टाइप के companyों में है, तो एक दो company अगर default भी कर जाती है, तो अब कोई फर्क नहीं पड़ता, और उपर से उसको sustain करने के लिए कुछ portion आपका large cap का, कु return के चक्कर में, अगर mid cap और small cap का location जादा कर रहे, तो कहीं नखें, injustice है, जो बंदा क्या है, एक conservative investor है, उसके साथ आप कहां justice कर पार हो, फिर end time पर आप बोलोगे कि मेरे पाद liquidity का crunch आ गया, और मैं उसको दे नहीं पाऊंगा, main बात यहाँ पर हो जाती है, लेकिन आगर आप के पाद 10 साल या उससे ज्यादा का horizon है, तो small cap में इतनी सारी बाते मैंने आपको बता दी है, आप small cap में risk ले सकते हो, कोई भी दोड़ाय नहीं है, तो जो इनकी risk appetite ज्यादा है, जो bell settled है, या जो इवा है, और वो सोच रहे हैं कि मेरे को highway carpass की जरूरत है, मेरे पास थोड़ उन लोगों को काफी जवाब मिल जाओगा, जिन्होंने मेरे से पूछा होगा, बाकी मैं जब query को cover करूँगा, तो उसके बाद में इसको cover करता रहूँगा, कि आपको small cap में invest करना चाया है, नहीं करना चाया है, आज के time पर लमसम करने लाइक है, नहीं, लमसम का छोटा कभी भी पार कर सकते हो, और इस समय पार करना मश्ट है, क्योंकि आपका क्या हुआ, चार जून को आप चूप गए, उसके बाद में 30 जुलाई को budget के दिन आप चूप गए है, तो फिर हमेसा आप चूपते जाएंगे, क्यों क्योंकि आदमी का ये होता है, जब market गिरने हो जाएगा, बियांड ये सोचे होए कि कम market down होगी, कम market up होगी, लेकिन वहीं पर अगर आपको ऐसा लग रहा है, कि यस मैं ऐसा करके ने ले पा रहा हूं, तो SIP का सहरा लीजे, नहीं तो दिरे-दिरे HDP का सहरा लीजे, HDP से भी अगर आपका HDP से कबर हो जाता तो ठीक है नहीं, तो बीच-बीच में आपको अपना क्या होना चाहिए, 5-10% का allocation करना ही चाहिए, अब SGB के regarding, जितनी चारी news आ रही है, अभी लोग उसके बाद में वल्ला मचा रहे हैं, देखते हैं सरकार क्या करती है, वो सब भी छोड़ देते हैं, अभी हम अपने investment पर पका ध्या करने के बाद में, मेहनत करने के बाद में, फिर आप लोग natuur को कोई भी बाद बताता हूँ, ऐसे ही हवा में नहीं बताता हूँ, या आप लोगोंने देख लिया है, तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है, तो यार दोस्तों, जो नए वीवर सा, उनका काम है, आप प्लीज सब्सक्राइब करो परिवार के साथ जुड़ो और जो आप लोगों के मन में जो भी जिग्यासा हो क्योरीज हो क्योंकि कल है संड़े उसके बाद में उसको डाल सकते हो बहुत सारी क्योरीज और कमेंट्स हो गए हैं उनका जबाब हमने कल देना है बहुत ही सिगरता स उनको हम कबर करने कोशिस करेंगे और जिनको थोड़ा सा लगता है कि यस यह हमें मोटिवेट कर रहा है यह बाते हमें मोटिवेट कर रही है तो आप लोग लाइक होगरा किया करो उससे क्या होता हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है हमें भी ऐसा मासूस होता है हमार मैं मिसर्च करता हूँ उसके बाद मैं ही आप लाओं को वही चीज बताता हम ताकि आपका कहीं पर भी नुक्सान ना हो और एक बात मैं और गिलिए करता हूँ कि मैं कोई भी KisOO को भी नहीं देता हूँ कि वह ट्रिक बताता हूँ годаosa हूं ट्रिक और उसके बाद